हेलो स्टूडेंट, आज हम आपके लिए लाए हैं विक्रम यूनिवर्सिटी की कंप्लीट इंफॉर्मेशन। यदि आप उज्जैन, देवास, इंदौर इसके आसपास के एरिया में रहते हैं और गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो Vikram University Ujjain आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। ये एमपी की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी है। 1957 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था और ये एक इससे एक 57 गवर्नमेंट कॉलेज और 130 private college affiliated college हैं, जिनमें कुछ उज्जैन के प्रमुख कॉलेज हैं, जैसे कि government girls PG college Ujjain, government Kalidas girls PG college Ujjain, government Madhav arts and commerce college Ujjain, government Madhav science college Ujjain. ये कॉलेज उज्जैन के जो कि आपको आफ्टर ट्वेल्थ और after after twelfth after graduation courses में एडमिशन देते हैं और ये अच्छे कॉलेजेस हैं, गवर्नमेंट कॉलेज हैं। अब आपको हम बताते हैं कि ये State लेवल की यूनिवर्सिटी है जो 1957 में एस्टेब्लिश हुआ था और ये बात आपको पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश 1956 में अलग हुआ था और 1957 में ये यूनिवर्सिटी का एस्टेब्लिशमेंट हो गया था। इसमें यूजी पीजी दोनों Courses होते हैं। इसमें मेरिट और मेरिट बेस पे भी एडमिशन होता है और इंटरेस्ट बेस पे भी इसमें एडमिशन होता है। इसके जो Application form डालते हैं वो ऑनलाइन फॉर्म डालते हैं। तो अब इसके बारे में हम जानते हैं 1957 में मैंने बताया था एस्टेब्लिश हुआ है। ये यूजी Courses भी कराता है, PG Courses भी कराता है, पीजी डिप्लोमा भी कराता है, सर्टिफिकेट कोर्स भी कराता है। तो ये सब Courses के बारे में मैंने इसको आपको बताया हुआ है। तो आप जानते हैं इनके अंदर कौन-कौन से Courses होते हैं। तो इस यूनिवर्सिटी के अंदर 321 Courses हैं, 321 Courses हैं 11 स्ट्रीम्स में, 11 स्ट्रीम में 321 कोर्स हैं और 25 स्पेशलाइजेशंस होते हैं, जिसमें BA, MA, BSc, MSc, BE, PhD, BEd, BCom, MCom और पीएचडी, बीएचएमएस, एमबीए, पीजीडीएम, इस टाइप के कुछ Courses इसमें होते हैं। अब इसके अंदर आपको यहाँ पे जो इनके अंदर अपने पास यहाँ पे एडमिशन जो होता है, जैसे बी फार्म में अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको नीट की एग्जाम देना पड़ेगी और नीट की एग्जाम के बाद आपको काउंसलिंग का फॉर्म भरना पड़ेगा। तो रैंक के अकॉर्डिंग आपको Vikram University ऑफ उज्जैन मिल जाती है। अब ऐसे ही अगर आपको B A, B S C, B com में एडमिशन लेना है तो उसमें मेरिट बेस्ड एडमिशन होता है और मेरिट बेस पे आपको फॉर्म डालना पड़ता है। हर साल मई के एंडिंग में इसके फॉर्म डाले जाते हैं, ऑनलाइन फॉर्म डालते हैं। ट्वेल्थ के बेस पे आपको इन Courses में बीए है, बीकॉम है, इनमें एडमिशन मिल जाता है। अभी मैं आपको भी बताने वाला हूं कि इसके अंदर कितनी क्या सीट्स अवेलेबल हैं। अब अगर आप इसमें एमसीए के एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको इसकी जो, अ, इसकी जो डीटी काउंसलिंग होती है भोपाल की, उसमें आपको एडमिशन लेना पड़ेगा, उसके द्वारा आपको इसकी काउंसलिंग करना पड़ेगी। और एमएससी माइक्रोबायोलॉजी, अगर आप एमएससी माइक्रोबायोलॉजी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके अंदर एक इंटरेस्ट कंडक्ट कराई जाती है, उसमें आप एडमिशन लेना चाहेंगे। मैं इस वीडियो में आपको ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ Courses और ये बता रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूंगा तो वीडियो लॉन्ग हो जाएगा।
अब इसके अंदर आप इसकी एड्रेस की बात करें तो इसका एड्रेस, ये बात तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि उज्जैन यूनिवर्सिटी है, तो इसका एड्रेस है university road, Madhav Bhawan, near Vikram Vatika, Ujjain, Madhya Pradesh. इसका कॉन्टैक्ट नंबर है J one zero seven three four two five one four two double seven two five one one four two seven zero. इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot Vikram U N I B dot in. इस पर जाके आप इसकी और भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके अंदर Courses कौन-कौन से होते हैं। तो इसके अंदर बी Courses होता है। बी में कौन-कौन से Courses हैं, अब पहले बीए की जानते हैं। बीए ऑनर्स, बीए ऑनर्स होता है पॉलिटिकल साइंस से होता है, इकोनॉमिक्स से होता है, साइकोलॉजी से होता है, हिस्ट्री से होता है। सभी में 25-25 सीट्स होती हैं। बीकॉम ऑनर्स में 60 सीट्स हैं यूनिवर्सिटी के अंदर, बीबीए ऑनर्स में 60 सीट्स हैं और बीसीए के अंदर 40 सीट्स अवेलेबल हैं और बीएससी ऑनर्स बायोटेक्नोलॉजी में अगर आप करना चाहते हैं तो इसके अंदर 40 सीट्स अवेलेबल हैं। बीई मैकेनिकल में होता है जिसकी 60 सीट्स हैं, जेईई मेंस के द्वारा एडमिशन होता है। बीई की जब एडमिशन वही स्टूडेंट ले सकते हैं जिन्हें ट्वेल्थ और इलेवंथ पीसीएम से पास किया है और जेईई मेंस का एग्जाम दिया है, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। जेईई की काउंसलिंग के द्वारा इसका एडमिशन होता है। बी के स्टूडेंट्स के लिए बी करने के लिए काफ़ी अच्छा कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज है। मैकेनिकल में इसकी 60 सीट्स हैं, मैकेनिकल ब्रांच में। सिविल इंजीनियरिंग में इसकी 60 सीट्स अवेलेबल है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में 120 सीट्स अवेलेबल हैं। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में 60 सीट अवेलेबल हैं। बी फार्मा में 60 सीट अवेलेबल हैं। बी फार्मा बायोलॉजी वाले स्टूडेंट भी कर सकता है, पीसीएम स्टूडेंट्स भी कर सकता है। अब ये तो थी इससे कोर्स से रिलेटेड इसकी इंफॉर्मेशन। आप जानते हैं कॉलेज रिव्यू के बारे में, तो इसके अकेडमिक को अगर रिव्यू दिया जाए तो 7.4 आउट ऑफ 10, फैकल्टी को दिया जाए तो 6.8 आउट ऑफ 10 और इंफ्रास्ट्रक्चर को दिया जाए तो 6.5 है आउट ऑफ 10 और इसके अंदर अगर अपन प्लेसमेंट को दें तो 4.4 है आउट ऑफ 10। मैंने नेट पे काफ़ी सर्च किया कि यहाँ से प्लेसमेंट तो हो जाता है, लेकिन प्लेसमेंट की जो सैलरी है काफ़ी कम जाती है। बट आप अगर प्लेसमेंट की सैलरी कम हो जाती है, एक दो साल बाद इंक्रीज हो जाती है, पर गवर्नमेंट कॉलेज है तो ऑब्वियसली प्लेसमेंट तो देगा ही। अब इसकी सोशल लाइफ के बारे में बताएं तो 6.8 देंगे आउटपुट आउट ऑफ 10 में से। तो ये तो थी इसकी विक्रम यूनिवर्सिटी से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशंस जो मैंने आपको बताई है। काफ़ी अच्छा कॉलेज है, अगर आप इंदौर, उज्जैन या इसके आसपास के एरिया में रहते हैं तो आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज की वैल्यू अलग होती है और ये काफ़ी अच्छी पुरानी यूनिवर्सिटी है। 1957 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे वन बाय वन भी चल रही है और ये नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे, आप वहाँ से कर सकते हैं। आपने मेरे वीडियो चैनल को देखा, thank you. और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप नीचे मुझे कमेंट्स में लिखें। और हमारा वीडियो देखने के लिए thank you. और हमारे YouTube channel Topper's Point Indore को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम हमेशा ही आपके लिए लाते हैं एजुकेशनल वीडियोस।